प्रदेश के वित्त मंत्री कैप्टन अभिमन्यु ने जींद में पार्टी की जीत के लिए जींद की जनता का धन्यवाद किया। कैप्टन अभिमन्यु ने कहा कि हरियाणा सरकार ने जो विकास किया है उसकी बदौलत आजादी के बाद पहली बार बीजेपी जींद से जीती है। Congress पर निशाना साधते हुए कैप्टन अभिमन्यु ने कहा कि Congress ने तुरुप का इक्का चला, Congress की जमानत तो बच गई लेकिन इज्जत नहीं बच पाई। वहीं जेजेपी पर निशाना साधते हुए वित्त मंत्री ने कहा कि जेजेपी ने अपनी नैया पार लगाने के लिए ऐसे व्यक्ति का साथ लिया जो पानी के मसले पर पंजाब में अलग राय रखता है। जींद की जनता ने उन्हें भी सबक सिखाने का काम किया। विपक्षी पार्टियों के ईवीएम पर सवाल उठाने पर वित्त मंत्री ने कहा कि नतीजों के बाद विपक्ष हमेशा की तरह ईवीएम पर दोष मढ़ देता है। वहीं Haryana के बजट पर बोलते हुए वित्त मंत्री ने कहा कि सरकार ने Haryana के किसानों की चार साल से मौज करवा रखी है, आगे भी बजट में किसानों का ध्यान रखा जाएगा।
सकारात्मक राजनीति की, लोकतंत्र की जड़ों को मजबूत करने का जो प्रयास किया, उसका परिणाम है कि जींद जैसी सीट आज़ादी के बाद पहली बार भारतीय जनता पार्टी की झोली में आई है। तो मैं इसको Haryana की राजनीति में एक बहुत बड़े परिवर्तन का संकेत मानता हूं। इस बजट के बाद देश की अर्थव्यवस्था वह और नई ऊंचाइयों की ओर जाएगी। देश का आम आदमी और अपने आप को मजबूत महसूस करेगा और एक बहुत ही शानदार, जानदार बजट आज देश के सामने आया है। और मेरी देश की जनता को बहुत बहुत शुभकामनाएं कि इस बजट के प्रावधानों के बाद बढ़ती अर्थव्यवस्था से देश खुशहाल और समृद्ध होगा और समृद्धि और खुशहाली वह किसान और मजदूर के घर तक पहुंचेगी।